हालो गर्ल्स वेल्गम बैक तो मैं चैनल ग्लैमर लाइस्टाइल आई होप यौड एंड सेफ मैं हूँ आपकी भारती और मैं आपके लेकर आते हूं फैशन ब्यूटी लाइस्टाइल एंड होम डेकॉर से लिटिए वीडियो तो अगर आप में चल्पे नहीं है और फर्स्ट कर लीजेगा और बैल आइकन को भीट कर लीजेगा ताकि आने वाई सारी वीडियो को आपको मिलती रहे और आप मेरे अमेजिंग वीडियो को हैं इंज्वाइ कर सकें तो जी हां आज का वीडियो होने वाला है हमारा बहुत ही ब्यूटिफुल सी और बहुत ही कितना संदर ओं यह लग रहा है बहुत ही प्रिटी है और बहुत ही इस तरह से आपको एमोती की चेन केसाथ मिलता है तो यह कलर ऑपिक्ष देख सकते हो तो इसमें से हो और भी मिल जाएंगे तो आप अपनी ड्रेस के अकॉर्णिंग या फिर अपनी चॉइस के अकॉर्णिंग जो है कलर बाय कर सकते हैं इसमें तो मैंने मुझे पीछ कलर काफी सुन्दर लग तो इसलिए मैंने पीछ कलर बाय किया है तो आप देख सकते हो कितना सुन्दर यह लग र वैसे आप गोल्डी जूरी पहनते हो तो इसलिए आपके लिए ये काफी अच्छे है गाईज कि आपको बार-बार भी नहीं पहनने पड़ी और बहुत एफॉर्डर रेंज में ये आप मैंने बाई किया है तो इतनी एफॉर्डर रेंज तो कोई भी ऐफॉर्ड कर सकता है गा और ये वाला मेरा मतलब सारी जूर्ड़ी हो में वैसे सारे ही जो मैंने सैट मगवा हैं जो बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं बट ये वाला मेरा सबसे जादा फेबरिट है तो ये मुझे बहुत ही सुन्दर लगा गाईज ट्रस्ट मी और इसी तरह का मैं गोल्ड का भी स सकते हैं और यह देखते हैं कौन सा सेट इससे तरह की पैकेजिंग नहीं है और पुछ के साथ बॉक्स भी मिलते हैं आपको प्लास्टिक के और कुछ के साथ नहीं मिलते हैं तो यह आगया हमारा पॉल सेट गई तो यह मैंने पॉल सेट मगवाय था, पॉल सेट भी आज के काफी जाधा ट्रेंड में है, आप लोगों को पता ही होगा गाई, तो मैंने सूचे चलो एक सेट में पास भी होना चाहिए इस तरह का पाल का, तो यह आपको इस तरह का डबल माला के साथ आपको यह मिलने वाला है इस तरह से, जब आप इसको वियर करोगे तो यह हाई लोग में आएगा, एक माला थोड़ा हाई में आएगी और एक लोग में आएगी, और यहां पे इसको आप इजी ली इस तरह से ओपन कर सकते हैं, और इस तरह से वियर कर सकते हैं, बहुत ही सुन्दर सी और काफी हैवी भी है यह तो आप देख सकते हो अगर इसकी क्वालिटी की मैं बात करूंगा इसकी बिल्कुल भी ऐसे निया कई बार होता है थोड़ा साथ अगर इसको थोड़ा सस्ते लेते हैं तो इनके मोतियों के जो होता है उपर से स्कीन निकलरी होती है कुछ इस तरह से पर नहीं यह ब लेंगे बहुत ही सुंदर और क्यूट लगेंगे पहनने के बाद तो बहुत ही प्यारे हैं गाइस ट्राइवन में आप देख सकते हैं कि वियर करने के बाद कैसा लग रहा है यह सेट तो काफी अच्छी क्वालिटी है इसकी माला की भी और एरिंग्स की भी गाइस तो यह म ही में यह संद्लिय की रेंज में गाइस देफिली अफ सारी बाय कर सकते हैं तो यह थो कोई कह सकता गाइस की महंगे हैं उस्ठे नेक्सके कि इ समय के इसकी Ah तो यह इस तरह के बॉक्स में आया था इस तरह प्लास्टिक का बॉक्स नहीं आया है गाई तो यह देख सकते हो कितना प्रेटी और कितना सुन्दर है गाई और इतना यूज भी है इतना बड़ा भी है तो इसको आप किसी भी अपनी ड्रेस के साथ या फिर कोई मतलग गर्षिश ए भी है भी है है वी लुक जो चिसी भी ड्रेस के साथ आप उसको गर जैसे सूट घ्ण और भी वियर कर रहें को सिंपल सा सूट यह वियर करेंगे तो बहुत ही सुंदर सी क्रेस है जाएगी सूट की भी और आप किसी प्रिंटेड सी अमला स्कॉर्ट हो और उसके प्लेन शर्ट के साथ आप इसको वियर करेंगे तो बहुत ही सुन्दा लगेगा यह गाई तो इस तरह की ऑक्सटाइज जूलरी तो आज कल काफी दा ट्रेंड में है ही है तो मैं तो इस तरह कुछ लॉंग भी मंगवा लेते हैं कुछ नो कुछ एक्सपेरिमेंट करते रहना चाहिए गाई तो कैसा लग आप लोगों को कमेंड करके जरूर बताना मुझे तो यह भी आई थिंग 100 संथिंग की रेंज में ही है और काफी बड़ा भी और काफी अच्छा भी इसके राद कोई एरिंग सगरा नहीं आएंगा यह सिर्फ अकेला ही आया है बट अगर इतना हैवी आपने कुछ पहन रहें तो यह रिंग पहनने ही जरूरत नहीं है यह पर हैवी यह यह रिंग साप्राइब तो फिर आपको में पहनने की जरूरत क्योंकि बहुत जांब बहुत ही भरा-भरा चा लगने लग जाता है तो ये भी है हमारा बहुती jude photographer guys और इसके अंदर आपको मिला है मांगी कभी तो ये आया है इस तरह के बोक्स में इश्टाक बॉक्स आप सास्त टेमें ई मैं इसमिदाल नहीं है तो यह आप देख सकते हो इसके आप अच्छे से पैक करके भी रख सकते हो और इसके साथ आपको मिलने वाल हो इसना के बहुत ही क्यूट से इरींग्स देख सकते हो आप इसदे क्यूट लग रहे हैं यह और बहुत ही लाइट वेट भी है गाई साप इनको सारा दिन भी कर सकते हैं ऐसा नहीं कि भूसंत में अब कुछ इस तरह का मांग तिकागाई यह भी बहुत ही सिपल सोबर सा और बहुत ही लाइट वेड़ सा है तो अगर आप चाहूं तो इसको क्यारी भी कर सकते हैं किसी फंक्शन व्यार में और साथ में आपको मिलने वाला है यह इस तरह का बोगत वुद्वी सा चोकर जिसमे तो काफी अच्छी कॉलिटी का है तो आप चाहरे इनकी फिनिशिंग है काफी अच्छी कॉलिटी है ऐसा नहीं है कि बहुत यह पॉड़र प्राइस के आपको मतलब चीप से हैं या तूटने वाले हैं यह कुछ नहीं है तो देखो यह सामान वैस तो डेलिकेट होता ही है थ फिर भी गाइस काफी अच्छी कॉलिटी में मुझे नहीं रखता है कि काफी बार वियर करने के बाद भी इनको कोई फरक पड़ने वाला है तो इस तरह के बॉक्स में आप इसको संभाल कर रख सकते हैं इस तरह से इस चोड़ा सब बॉक्स आपको प्लास्टिक इसमें मिल जाता है संभाल के रखने के लिए और अच्छा भी रहता है इस तरह के बॉक्स में अगर आते हैं गाइस तो यह तूटने फूटने का डर भी नहीं रहता है और आपको भी एक बॉक्स मिल जाता है क्यारी करने के लिए आसे बॉक्स बॉक्स आपको बड़े से बॉक्स में स मिल जाएंगे में मिल जाएंगे मैंने just right कर सकते तो बहुत क्यूट स्था है और बहुत अफॉड स्थ हेवी unique बी-यग है यह आप देख सकते हों तुर्ट भरा-भरा सा नेख बहुत ही लाइट फेंट और यह 117 रूपीज की रेंज में वैंने बाइ किया गाइस और यह रिंग भी आप देखते हो काफी भरे भरे सेंज के और है वी बिल्कुल भी नहीं है काफी लाइट वेट सा सेट है यह और काफी अफॉरड़ेवल रेंज में आपको काफी अच्छा सेट मिल जाता है तो यह भी आप डेफिनिटली बाइ कर सकते हैं इसको भी आपकी सीपी इंडियन और वेस्ट रेस के साथ वियर कर सकते हैं तो बहुत ही क्यूट सा है यह अब आप देखते हो क्वालिटी की इसकी काफी अच्छी है और ऐसे चुट चुटे फ्लार्स के आपको इसके अंदर डिटे आपको इसके अच्छा क्यूट सा सैट बहुत है तो यह अच्छ का हॉल वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और ऐसी वीडियो और पी दिखने चाहते हैं तो लाइक शेर कमेंट किया कीजिए और इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं वहाँ पे और वी बबाई टेकियर